अभी हम करने वाले हैं Question नंबर थर्ड का, Question नंबर थ्री का, Question number fourth. Question number fourth जो है थोड़ा काफ़ी लंबा Question दिया गया है, इसको पहले समझेंगे अच्छे से और उसके बाद ही इसकी इक्वेशन बनाएंगे, क्योंकि ये अगर अच्छे से समझ में आ गया तो इस तरह का, इस टाइप के हम जो Question कर रहे हैं बोर्ड एग्जामिनेशन में फोर मार्क्स के आते हैं, तो काफ़ी अच्छे से समझना है इस Question को। उसने बोला है कि the taxi charges in a city, एक टैक्सी है जो किसी शहर में चल रही है, consist of a fix charge. अब हमारी लोकेलिटी में क्या है कि जैसे कहीं कोई टैक्सी जाती है तो उसका एक फ़िक्स चार्ज होता है कि जैसे उसको यहाँ से ए से बी प्लेस तक अगर उसको जाना है तो यहाँ से जब ये यहाँ के लिए जाएगा तो एक तो इसका फ़िक्स चार्ज होगा। मान लीजिए ये एक फ़िक्स चार्ज लेता है, एक्स ले लेता है, मीन्स यहाँ की कोई अगर व्यक्ति इसके साथ जाता है तो उसने बोला कि इतना पैसा तो आपको पेड करना ही होगा। और उसने बोला कि मान लीजिए मैं इसको नंबर में ही ले ले रहा हूँ, उसने बोला कि अगर आप यहाँ तक जा रहे हो, आगरा से लेके दिल्ली तक जा रहे हो, तो आपको कम से कम आपको फिफ्टी रुपये तो आपको देना ही पड़ेगा, ये मेरा फिक्स्ड चार्ज है, इतना तो मैं लूँगा। और उसने बोला कि अगर आप आगरा से दिल्ली जाओगे तो उसके लिए पर किलोमीटर, पर किलोमीटर का मीन्स है कि एक किलोमीटर का चार्ज लगेगा आपका दस रुपये। अगर आपका दो सौ किलोमीटर होता है अगर दिल्ली तो वो दो हज़ार रुपये उसके लेगा और ये फिक्स चार्ज भी उसमें ऐड कर देगा। तो फिक्स चार्ज से मीन्स है कि वो अपना, अपना फिक्स चार्ज अलग ले रहा है और पर किलोमीटर का अलग ले रहा है। तो इस Question को आगे करने से पहले हमने पहले इसको समझ लिया कि Question में उसने बोला क्या है, तभी हम इसको सॉल्व कर पाएंगे अच्छे से और अच्छे से समझ पाएंगे। चलिए तो अब Question पे आते हैं। उसने बोला था taxi charges in a city consist of a fix charge. वो एक टैक्सी वाला है जो कि अपना फिक्स चार्ज ले रहा है together with the charge for distance covered, और उसके साथ में वो डिस्टेंस का भी चार्ज कर रहा है जितना भी वो कवर करेगा। For the distance of ten kilometre, जब उसकी टैक्सी टेन किलोमीटर जाती है या टैक्स टेन किलोमीटर के लिए द चार्ज पेड इज, जब वो टेन किलोमीटर जाता है तो उसका चार्ज है one hundred five. For the journey of fifteen kilometre, जब वो पंद्रह किलोमीटर चलता है, फिफ्टीन किलोमीटर चल रहा है तो वो उसका चार्ज हो रहा है वन फिफ्टी फाइव, यानी वन फिफ्टी फाइव चार्ज कर रहा है। What are the fix charge, fix charge निकालना है हमें, तो जो हमें पूछ रहा है उसी को हम लेट करेंगे। द फिक्स चार्ज, तो फिक्स चार्ज के बारे में बात कर रहा है, एक तो फिक्स चार्ज के बारे में बात कर रहा है और एक पर किलोमीटर के बारे में निकालना पड़ेगा, क्योंकि उसने बोला है कि how much does the person have to pay for travelling distance of twenty five kilometre. अगर एक व्यक्ति ट्वेंटी फाइव किलोमीटर अगर वो ट्रेवल को कवर कर रहा है तो उसको कितना पैसा पेड करना पड़ेगा। तो उसके लिए पहले हमें फिक्स चार्ज की भी ज़रूरत पड़ेगी और पर किलोमीटर के हिसाब से भी ज़रूरत पड़ेगी। तो इस तरह के Question को करने के लिए हमें पता चल गया कि एक तो हमें फिक्स चार्ज लेना पड़ेगा और एक पर किलोमीटर का लेना पड़ेगा। तो चलिए लेट करते हैं हम, let the fixed charge be X and the charge for per kilometre be Y. उसने बोला है let the fix charge, let the fix charge be X, fix charge जो है वो एक्स है और पर किलोमीटर का ये है। अब उसने अकॉर्डिंग टू द Question हम लिख सकते हैं, कंडीशन भी लिख सकते हैं, अकॉर्डिंग टू द Question भी लिख सकते हैं। According to the Question, Question की जो कंडीशन है वो क्या क्या है, पहले 10 किलोमीटर जब चलेगा तो उसके साथ हमारा फिक्स चार्ज भी चलेगा, और 10 किलोमीटर के लिए पर किलोमीटर का क्या है, ये तो एक तो फिक्स चार्ज आ जाएगा हमारा, फिक्स चार्ज आ गया हमारा एक्स आ गया, और 10 किलोमीटर और चल रहा है तो 10 किलोमीटर पर किलोमीटर के हिसाब से 10 बाई हो जाएगा और is equal to 105 हो गया हमारा, और ये होगी हमारी इक्वेशन नंबर फर्स्ट। सेकंड कंडीशन में उसने बोला है कि जब वो 15 किलोमीटर चल रहा है तो उसके लिए फिक्स चार्ज तो सेम देना पड़ेगा, और 15 किलोमीटर के लिए 15 बाई हो जाएगा, और चार्ज कितना पेड कर रहा है वो 155। ये हो गई इक्वेशन नंबर सेकंड हो गई। अब यहाँ से हम जानते हैं कि from equation number one, from equation number one, equation number one क्या है, x plus ten y is equal to one hundred five. तो यहाँ से हमारी x की वैल्यू आ गई, हमारी x की जो वैल्यू है 105 माइनस टेन बाई, ये होगी हमारी इक्वेशन नंबर थर्ड। अब हम क्या करें, putting the value of y, putting the value of y, sorry x in equation number. अब जब हमारी ये वैल्यू निकल के आ जाती है एक्स की, तो इसको हम पुट कहाँ करते हैं, सेकंड में, in equation number second, second में हम पुट करेंगे इसको एक्स की वैल्यू को, तो हम एक्स की प्लेस पे क्या लिख देंगे हम पूरा 105 माइनस टेन वाई, और आगे क्या दिया है हमें प्लस का 15 y is equal to 155। यहाँ से हमने इसको माइनस किया, फाइव वाई हो गया हमारा, और ये उधर आ जाएगा हमारा 155 माइनस 105। यहाँ से हमारी वैल्यू निकल के आएगी five y is equal to fifty, तो वाई का वैल्यू आ गया हमारा 10, और 10 क्या था हमारा फिक्स, अ, 10 जो था हमारा क्या था पर किलोमीटर का चार्ज है, तो 10 जो हमारा पर किलोमीटर का चार्ज निकल के आ गया। अब हम y का वैल्यू पुट कर देंगे, putting the value of y, putting the value of y in equation number third. Third equation क्या है ये, x is equal to, x equal to 105 minus five y, और y का वैल्यू है हमारा 10, तो 105 माइनस 50 तो ये आ जाएगा हमारा फिक्स चार्ज आ जाएगा हमारा कितना आ जाएगा फाइव और फिफ्टी फाइव, ये हमारा फिफ्टी फाइव क्या आ गया हमारा फिक्स चार्ज आ गया। यहाँ से हमने देखा कि हमारे इक्वेशन में उसने बोला था कि सबसे पहले उसने बोला था फॉर टेन किलोमीटर, टेन किलोमीटर के लिए वो चार्ज कर रहा है कितना, उसने चार्ज किया था वन फिफ्टी, वन हंड्रेड फाइव, तो हमने और सेकंड में बोला था उसने कि फिफ्टीन किलोमीटर के लिए वो चार्ज कर रहा है वन फिफ्टी फाइव, तो फिफ्टीन किलोमीटर, और ये हमारा फिक्स चार्ज हमारा दोनों के लिए चलेगा। तो फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन से हमने एक्स की वैल्यू फाइंड की, तो फ्रॉम इक्वेशन नंबर हमारी ये थी और यहाँ से हमने एक्स का वैल्यू फाइंड कर लिया और एक्स का वैल्यू हमने पुट किया है इक्वेशन नंबर सेकंड में। इक्वेशन नंबर सेकंड में हमने पुट करने के बाद हमारा निकल के आ गया ये, यहाँ से ये फाइव बाई हो गया, यहाँ से हम इसको इधर ले गए तो यहाँ से हमारा क्या बचेगा फाइव, फिफ्टी बचेगा। फिफ्टी को हमने फाइव से डिवाइड करेंगे तो टेन टाइम्स आ जाएगा टेन, और टेन जो फिफ्टी बाई की जो वैल्यू है हमने, हमने इसको पुट किया, हमने किसमें इक्वेशन नंबर थर्ड में पुट किया, सॉरी यहाँ टेन है तो यहाँ से इक्वेशन नंबर टेन में है, इसमें हम पुट करेंगे टेन है ये, तो ये हंड्रेड हो जाएगा हमारा, और यहाँ से फिक्स चार्ज हमारा निकल के आ जाएगा कितना, फाइव निकल के आ जाएगा। तो अब यहाँ से हमारा फिक्स चार्ज भी निकल के आ गया, तो हमारा फिक्स चार्ज क्या है, हमारा फिक्स चार्ज है, हमारा फिक्स्ड चार्ज जो है हमारा क्या है फाइव रुपीज़ एंड पर किलोमीटर का जो चार्ज है, पर किलोमीटर चार्ज जो है हमारा कितना है ten rupees for twenty five kilometre. अब कितने के लिए पूछ रहा था वो, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर के लिए, तो ट्वेंटी फाइव किलोमीटर जब जाएगा तो पहले तो वो फिक्स चार्ज देगा, और फिक्स चार्ज कितना था हमारा फाइव रुपीज़ देगा, और ट्वेंटी फाइव किलोमीटर कितने के हिसाब से, टेन रुपीज़ के हिसाब से, तो five plus two fifty is equal to two five five, और यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो उसने जो भी कंडीशन दी गई थी हमने सब सॉल्व कर ली, और उसने कहा था कि फिक्स चार्ज दिया गया है उसका और आपका पर किलोमीटर का चार्ज दिया गया है, तो यहाँ से हमारा फिक्स चार्ज भी निकल आया पर किलोमीटर का, और ट्वेंटी फाइव किलोमीटर के लिए पूछ रहा था। तो इस तरह से हमारा थर्ड का क्वेश्चन नंबर फोर्थ भी हमारा फिनिश हो जाता है। अब नेक्स्ट हम करने वाले हैं इसका question number five, second last question है और उसके बाद लास्ट क्वेश्चन। तो बने रहिए इस वीडियो में भी।